जनाब इस लेक्चर के अंदर हम जो चीज़ देखने वाले हैं वो है python के अंदर K-Nearest Neighbor algorithm को यूज़ करके चीज़ों को क्लासीफाई कैसे किया जाता है या चीज़ों को प्रिडिक्ट कैसे किया जाता है फॉर रिग्रेशन एल्गोरिथम। क्लासिफिकेशन और रिग्रेशन दोनों तरीके हम देखेंगे इन python और इस प्रोजेक्ट को हम स्टार्ट करते हैं। मैं स्क्रीन पे लेके जाता हूँ। यहाँ पे हमारा जो सपोर्ट वेक्टर मशीन है, इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट आएगा थर्टीन। थर्टीन के अंदर हम KNN, इसको मैं लिख देता हूँ K N N dot I P Y N B. यहाँ पे जनाब हमारी तेरहवीं जो नोटबुक है इसे मैंने ओपन कर ली है। मैं थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ ताकि आपको ये नज़र आए। यहाँ से कर्नल साहब मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ Machine Learning के। यहाँ पे हम लिखते हैं जनाब K-Nearest Neighbor, K-Nearest Neighbor, और इसको हम KNN भी बोलते हैं, KNN इज़। और आपको पता है कि जब हम इस तरीके से KNN को यूज़ करते हैं तो हमें पता है कि ये सुपरवाइज्ड machine learning algorithm है। तो मैं यहाँ पे इसको थोड़ा सा इस तरीके से ले देता हूँ, बोथ क्लासिफिकेशन एंड रिग्रेशन दोनों के लिए यूज़ होता है, ठीक है। इट इज़ नॉन पैरामेट्रिक, ठीक है, नॉन पैरामेट्रिक मेथड है, यानी कि इसमें नॉर्मल ना भी हो डेटा तो doesn't matter. Lazy learning algorithm है, यानी कि ये अच्छा खासा टाइम भी लेता है और सेकेंडली हर एक पॉइंट को देख के आगे चलता है। और ये कोई अजम्पशन नहीं होती कि आपका डेटा जो है उसकी डिस्ट्रीब्यूशन को देखना है। इसका ये फ़ायदा है कि यहाँ पे नॉर्मल ना भी हो डेटा तो काम चल जाता है, ये मेन चीज़ है। Lazy learning means that it does not require any training data points for model generation. All training data used in this testing phase, ठीक है, this makes training faster and testing phase slower and costlier, ठीक है। बट वी विल सी कि इसका हमारे पास जो ट्रेनिंग फेज है just stores at the data set when it gets new data and then it classifies into category as much as similar, ठीक है। बट मैं इसको यहीं पे आ, इस तरीके से फिट करते हैं। अब हम देखते हैं example of KNN classifier. पहले हम क्लासीफायर के देखेंगे on iris data using S N S, ठीक है। हमने यहाँ पे इंपोर्ट करके लाइब्रेरीज उस पर काम स्टार्ट कर देना है। Import num pandas as P D P D, ठीक है, और नमपाई एज एन पी आ गया, यहाँ पे मैटप्लॉटलिब आ गया, सीबॉर्न आ जाएगी, एंड then हम यहाँ पे आयरस का डेटा जो है एस एन एस से लेंगे ताकि हम उसको डेटा सेट को बना सकें, and then we will move forward. तो मैं ये वाली जो लाइब्रेरीज हैं इन्हें यहाँ पे पहले रन कर लेता हूँ and then we will see कि बाकी लाइब्रेरीज हम किस तरीके से रन करते हैं, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम आगे चलते हैं लोड द डेटा सेट, और डेटा सेट के लिए हमारे पास जो D F is equal to S N S dot load data set और इसी के अंदर हम आयरस का डेटा लोड कर लेते हैं, डी एफ डॉट हेड करते हैं, तो ये डेटा कुछ इस तरीके से आ गया। हम ये चार वेरिएबल्स को यूज़ करेंगे और इन चार वेरिएबल्स की बेस पे स्पीसीज़ जो हैं उनको क्लासीफाई करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। यानी कि ये चार हमारे न्यूमेरिक वेरिएबल हैं और पांचवा हमारा कैटेगोरिकल वेरिएबल है, उसको हम शो करेंगे। So if I write down like this के डी एफ डॉट इन्फो, तो ये हमें बताता है कि जनाब आपके कौन कौन से चार वेरिएबल्स हैं, राइट। अब हम क्या करते हैं, एक्स और वाई के अंदर डेटा को ट्रांसफ़र कर लेते हैं। X and Y target and features की बेस पे हम डेटा को बना लेते हैं, यानी कि split the data into X and Y target and features की बेस पे। तो स्पीसीज़ को ड्रॉप करेंगे तो टारगेट बन जाएगा और सॉरी फीचर्स बन जाएंगे और बाकी हमारे पास स्पीसीज़ जो हैं वो लेबल्स बन जाएंगी, ठीक है। अब हमने क्या करना है, train load train load train and load and fit the KNN classifier on the on the data. अगला काम हमारा ये है कि हम सबसे पहले KNN क्लासीफायर को बुलाते हैं और फिर हम अपना जो मॉडल है KNN उसको लगाते हैं। यहाँ पे आपने के नंबर्स बता देने हैं, मैं पाँच यहाँ पे बता रहा हूँ जो हमने थ्योरेटिकल पार्ट के अंदर पढ़ा था, पाँच हमने यहाँ पे रख दिए और अब हम इसको एक्स वाई पे फिट कर देंगे। फिट करने के बाद आप डायरेक्टली जो है इसको जो है वो प्रेडिक्ट भी कर सकते हैं न्यू सेट ऑफ मेजरमेंट के ऊपर, but it's totally up to you, ठीक है। तो एक तरीकाकार तो ये है कि आप यहीं पे सारे के सारे डेटा सेट के अंदर उसको प्रिडिक्ट कर, ट्रेन कर दें। ट्रेन करने के बाद आप यहाँ पे न्यू मेजरमेंट डालें। न्यू मेजरमेंट डालने के बाद आप उसको प्रिडिक्ट कर सकते हैं। न्यू मेजरमेंट में चारों कॉलम की कोई भी वैल्यू रखें, 5.1, 3.5, 1.4 एंड 0.2 रखने के बाद आप इसको रन करें और अगर एरर ना आई तो everything is fine, otherwise it will take a lot of time, क्योंकि आपको भी पता है कि जो मॉडल हमारा बेसिकली फिट होता है वो सारे के सारे डेटा पे होगा and it will take into account all the data sets. Let's see कितना टाइम लेता है। एंड it worked. हमारे पास जो स्पीशी उसने रिकमेंड की है हमें सेतोसा की की है, यानी कि क्लासीफायर इन चारों के बेस पे हमारे पास उसने सेतोसा को प्रेडिक्ट किया है, ठीक है। और वाई वेरिएबल को हमें कोई भी यूज़ करने की परेशानी नहीं थी। अब इसी थ्योरी को हम ट्रेन टेस्ट स्प्लिट करके लगाते हैं, सही है। यानी कि मैं यहाँ पे इस डेटा को लगा दिया। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे थ्योरी हमने देख ली इसकी, but now we will train test split the data, train test split the data, और यहाँ पे हम ट्रेन टेस्ट स्प्लिट करते हैं और ट्रेन टेस्ट स्प्लिट के लिए एक्स ट्रेन वाई ट्रेन आपको पता है, एक्स और वाई करने के बाद आप टेस्ट साइज़ या ट्रेन साइज़ यहाँ पे बता सकते हैं और रैंडम स्टेट भी बता सकते हैं। तो यहाँ पे 42 रैंडम स्टेट है, पॉइंट थ्री यानी कि सेवेंटी थर्टी की मैंने रेशो रख ली, पॉइंट टू की भी कर सकते हैं, it's totally up to you. तो यहाँ पे हमने पॉइंट टू की भी कर सकते हैं। तो मैंने एक्स ट्रेन वाई ट्रेन कर दिया। Fit the model on training data, वही चीज़ K N N dot fit हम करेंगे। अगर आपके पास मॉडल पहले से नहीं है तो आप KNN, बल्कि इसको मॉडल भी कह सकते हैं simply, model is equal to K-Nearest Neighbor classifier, और यहाँ पे मॉडल डॉट फिट कर लें, बजाय इसके KNN लिखें आप, ठीक है। सो हमने ट्रेनिंग डेटा पे ये फिट कर दिया। अब हम क्या करेंगे, वाई प्रेडिक्शन वाली वैल्यूज़ ले लेंगे लाइक दिस। तो हमने एक्स टेस्ट को प्रेडिक्ट किया। Now we have to evaluate the model. Evaluate करने के लिए ऑब्वियसली हमें, अ, इंपोर्ट करने पड़ेंगे matrix, classification report and confusion matrix हमने कर लिया, and here we go confusion matrix, और ये हो गया क्लासिफिकेशन रिपोर्ट। और यहाँ पे मैं एक और प्लॉट द कंफ्यूजन मैट्रिक्स हम यहीं पे कर लेते हैं। सो हम यहाँ पे कंफ्यूजन मैट्रिक्स को प्लॉट कर लेंगे like this, S N S dot heat map, और, uh, मे बी लेबल्स भी ज़रूर दे दें, प्रेडिक्टेड और ट्रू लाइक दिस, ठीक है। और बेसिकली अगर आप गौर करें ना तो एक्स पे हमारे पास प्रेडिक्टेड नहीं है, एक्स पे हमारे पास वाई टेस्ट वाला है और वाई प्रेडिक्टेड हमारे पास वाई पे है। तो मैट्रिक्स हमारे पास कुछ इस तरीके से आ रहा है, वाई टेस्ट पहले आ रहा है और वाई प्रेडिक्ट बाद में आ रहा है। So you it's totally up to you कि आप किस तरीके से इसको वेरिएबल, अ, वेरिएबल के अंदर चेंज कर सकते हैं। तो ये मैंने जनाब इसको रन किया, मॉडल्स आप ट्रेन हुए, ट्रेन करने के बाद हमारे पास accuracy score, recall score, F one score, ये सारे स्कोर्स आ गए हैं। तो ये चार स्कोर हमारे पास हैं, यहाँ पे एक्यूरेसी यहाँ पे आ गई, F one score, recall score, precision score यहाँ पे आ गया, ठीक है। एंड देन ये हमारे पास है जनाब तीनों स्पीशीज़ की वैल्यूज़। ज़ीरो जो है हमारे पास पहली स्पीशी है और यहाँ पे ट्रू है, यहाँ पे प्रेडिक्टेड है। जो ट्रू वैल्यूज़ थी टेन थी, वो प्रेडिक्टेड भी टेन नहीं है, ठीक है। फिर वन पे नाइन थी, यहाँ पे भी नाइन है। टू पे इलेवन थी तो यहाँ पे भी टू पे इलेवन है। अब ये कलर बार हमें ये शो करती है कि जितना हमने डायगोनल पे चीज़ें देखी हैं वो टेस्टिंग डेटा में भी वैसे ही थी और ओरिजिनल में भी वैसे ही हैं, सॉरी प्रेडिक्टेड में भी वैसे ही हैं। सो इसका मतलब हमारी एक्यूरेसी बहुत ही हैवी है, ठीक है, क्योंकि हमने पांच नेबर्स रखे थे। अब इन्हीं नेबर को अगर मैं तीन करूं, अब देखते हैं इसको रन करके, ये मैंने तीन नेबर्स के साथ इसे रन किया, still we have a good accuracy here. अगर आप चेक करें तीनों चीज़ें ठीक काम कर रही हैं। लेकिन अगर मैं इस एक नेबर को वन करता हूँ, यानी कि एक ही दोस्त होते हैं ना अक्सर औकात लोगों के, मैं इसको रन करता हूँ and now you will have a look कि आपके पास अभी भी जो क्लासिफिकेशन है वो ठीक से काम कर रही है। सो नेबर्स जो हैं, नंबर ऑफ नेबर्स, ये डिपेंड करता है कि आपने कितने नंबर ऑफ नेबर्स जो हैं अपने पास रखने हैं। से फॉर एग्जांपल, uh, मैं दोबारा से अपने डेटा को यहाँ पे रन करता हूँ। इस पूरे के पूरे को मैं कमेंट आउट करूँगा, अभी रन नहीं करूँगा। नीचे वाले डेटा को मैं रन करता हूँ लाइक दिस। तो ये जनाब हमारे पास इस तरीके से प्रेडिक्शन आ रही है, ठीक है। क्योंकि डेटा सेट हमारे पास छोटा है ये, इस वजह से हमारी एक्यूरेसी और सारी चीज़ें हाईली एक्यूरेट हैं, so we don't need to worry about anything. यहाँ पे अगर मैं इन्हीं नेबर्स को पाँच की बजाय ग्यारह कर दूंगा, कंट्रोल एंटर करके इसे रन करता हूँ, नाउ यू विल सी कि कोई इतना ख़ास फ़र्क नहीं पड़ रहा। Reason behind that might be कि जो हमारा डेटा सेट है वो बहुत छोटा है और उसकी वजह से सारी चीज़ें काम कर रही हैं। मैं इस स्निपेट को बिल्कुल बीच में से रिमूव करता हूँ एंड अब हम क्या करते हैं, सारी की सारी नोटबुक को दोबारा से रन करते हैं and hopefully it will be working fine now. Yes and yeah everything is correct. अब हमारा अगला काम ये है कि ये क्लासिफिकेशन का तो एल्गोरिथम हो गया, ठीक है। ये क्लासिफिकेशन के लिए हमने K-Nearest Neighbor क्लासीफायर को तो यूज़ कर लिया। What if we need to use, wait, यहाँ पे from sklearn dot neighbors import k neighbors classifier। अच्छा, यहाँ पे हमने क्लासीफायर यूज़ कर लिया। अब हम रिग्रेशन की प्रॉब्लम देखते हैं, रिग्रेशन प्रॉब्लम, और ये मैं टिप्स के डेटा पे करता हूँ, ऑन टिप्स डेटा सेट, और इसको मैं सेपरेट कर लेता हूँ, regression using KNN model, ठीक है, regression using KNN model. और हम टिप्स के डेटा सेट पे करेंगे। सबसे पहले ज़ाहिर बात है हम लाइब्रेरीज़ को इंपोर्ट कर सकते हैं जो हमने पहले किए हैं, तो मैं सीधा सीधा डेटा लेके आता हूँ। Tips is equal to S N S dot load data set tips आ गया। टिप्स का डेटा कुछ इस तरीके से नज़र आता है, so I will write down like this, और यहाँ पे टिप्स का डेटा जो है हमारा लोड हो जाएगा hopefully. And there is something wrong, sorry, dot head like this. ये हमारा टिप का डेटा सेट है। हमने क्या करना है, बाकी सारी चीज़ों की बेस पे टिप को हमने प्रिडिक्ट करना है, यानी कि sex, smoker, day, time, size of table and total bill की बेस पे टिप को प्रिडिक्ट करना है, ठीक है। So let's do it, split the data into X and Y, और हमने टिप को प्रिडिक्ट करना है, so we will drop tip here और यहाँ पे इसको वाई के अंदर ले जाएंगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, सेकंड स्टेप में हम मॉडल को रन कर देते हैं, ठीक है। मॉडल इज, बल्कि यहाँ पे लिखूंगा Train the train test split the data and run the model. तो सबसे पहले train test split the data करते हैं, उसके लिए हम ये करेंगे, और सेकेंडली फिर फ्रॉम एस के लर्न हम नेबर्स को K-Nearest Neighbor regressor को हम ले आएंगे। अब पहले क्लासीफायर था, अब Regressor होगा। So what we can do, we can actually train test split the data, और टेस्ट साइज हम अपनी मर्जी से रख सकते हैं। यहाँ पे पॉइंट टू सही है, बेहतर है। And then we will call the model like this. ग्यारह नेबर्स की बजाय मैं यहाँ पे पाँच कर देता हूँ। तो K-Nearest Neighbor regressor हमने मॉडल बुलाया, पांच नेबर्स की बेस पे हम मीन या मीडियन की बेस पे यहाँ पे उसको ले लेंगे। और अगर आप गौर करें, मैं यहाँ पे इस फंक्शन पे, सॉरी क्लास पे आता हूँ, तो then you will see कि नेबर्स हमने दे दिए। आप वेट भी दे सकते हैं डिस्टेंस का, आप एल्गोरिथम भी बता सकते हैं कि कौन सा एल्गोरिथम आपने यूज़ करना है, आप लीफ की वैल्यूज़ भी दे सकते हैं। There are many other parameters. यहाँ पे अगर आप मैट्रिक की बात करें तो मिनकॉस्की भी दे सकते हैं और सम अदर मैट्रिक्स भी आप दे सकते हैं। ये है वो पी जिसकी मैं बात कर रहा था, इंटीजर टू, ठीक है। यानी कि ये डिफ़ॉल्ट में आपके पास हमेशा यूक्लिडियन डिस्टेंस को ही मेजर करता है। अगर आप चाहें तो यूक्लिडियन डिस्टेंस को यहाँ पे खुद से भी दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप पी की पी की वैल्यू दें और मिनकॉस्की जो है वो यहाँ पे आप लिख दें मैट्रिक के अंदर, ठीक है। So you can also do like this कि आप यहाँ पे से for example metric is equal to Minkowski and P is equal to two, तो ये आपके पास यूक्लिडियन डिस्टेंस की बेस पे चीज़ों को मापेगा। यहाँ पे पी की वैल्यू आपको समझ आ गई होगी जो मैंने पिछले लेक्चर के अंदर आपको बताई थी। सो वन होगा तो आपके पास मैनहट्टन, दो होगा तो ये यूक्लिडियन डिस्टेंस हो जाएगा। सो मॉडल हमने यहाँ पे बुलाया जनाब, फिर मॉडल को ट्रेन करते हैं, फिट करते हैं, model dot fit X train Y train, और यहाँ पे इसके बाद हम जनाब वाई प्रेडिक्ट ले आते हैं एवेलुएट करने के लिए मॉडल को। तो सिंपली हम वाई प्रेडिक्ट करने के बाद सेम वही मेथड है सारे का सारा, आप एवेलुएट करते हैं मॉडल को और यहाँ पे हम डिफरेंट किस्म के जो मैट्रिक्स हैं उनको बुला लेते हैं, और यहाँ पे आर स्क्वायर स्कोर और मीन स्क्वायर एरर मैंने बुला लिया, एंड इनकी बेस पे हम मीन स्क्वायर एरर और R square score plus R M S E भी हम प्रिंट कर सकते हैं, प्रिंट और एन पी डॉट, बल्कि इस तरीके से बेहतर नहीं है, print mean sorry F string के साथ मीन स्क्वायर्ड एरर, यहाँ पे हम लिखते हैं मीन स्क्वायर्ड एरर और इसके अंदर हम देंगे y underscore test comma y underscore predict like this, और इसको हम स्ट्रिंग को बंद कर देते हैं। सो हमारे पास इजीली आर स्क्वायर स्कोर भी आ जाएगा और मीन स्क्वायर एरर के साथ रूट मीन स्क्वायर एरर भी हमारा आ सकता है लाइक दिस। प्रिंट, प्रिंट के अंदर एफ स्ट्रिंग के साथ रूट या आर एम एस ई में लिख देता हूँ, ठीक है, आर एम एस ई। तो हमारे पास एन पी स्क्वायर रूट लेने के बाद आर एम एस ई भी आ जाएगा। So let's run this. I knew this के एरर्स आनी है और उसकी वजह क्या है कि हमने अभी डेटा को इनकोड नहीं किया। So we have to encode the data, और डेटा को इनकोड करने के लिए आप यहाँ पे एक स्टेप ऐड कर सकते हैं, encode the categorical columns using for loop and label या लेबल इनकोडर, ठीक है। सो सबसे पहले आप फ्रॉम एसकेलर्न लेबल इनकोडर लाएंगे, इसको एल ई के इक्वल रख लेते हैं, यहाँ पे L E is equal to label encoder, और फिर बाद में आप लेबल इनकोडर को फॉर लूप के थ्रू यूज़ करेंगे कि यहाँ पे आपके पास जब भी कैटेगरी, कैटेगरी हो या ऑब्जेक्ट हो तो उस पर आप लगा दें। तो इसका बेहतरीन तरीका क्या होता है समझने का, टिप्स डॉट इन्फो, यहाँ पे चेक करें आपके पास सारे के सारे कैटेगरी के कॉलम हैं, अक्सर औक़ात ये ऑब्जेक्ट के भी होते हैं, ठीक है। So you can actually specify कि कैटेगरी है या ऑब्जेक्ट है, तो मैं ये दोनों को ही कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जनाब हमारा डेटा इनकोड हो गया। इनकोड होने के बाद now we will run this, we run this and everything is here. यहाँ पे आपके पास ये मॉडल आ गया और ये आपके पास आर स्क्वायर स्कोर आ गया, ये आपके पास आर एम एस सी आ गई। इसका मतलब है जनाब आप इस तरीके से रिग्रेशन का एल्गोरिथम भी ट्रेन कर सकते हैं। And now what you can do, you can actually put all the values, total bill, sex, smoker, day, time and size, और उसको प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि वो कितनी टिप दे के जाएगा। प्रेडिक्ट आ स्पेसिफिक वैल्यू। उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, मॉडल डॉट प्रेडिक्ट लगाएंगे और हर एक चीज़ की वैल्यूज़ वहाँ पे लिख देंगे एंड एट द एंड वो आपको प्रेडिक्ट करके दे देगा समथिंग, uh, लाइक दिस। लेकिन जारी बात है हमें पहले देखना होगा जो एक्स को हमने इनकोड किया है, एक्स, uh, डॉट टेस्ट और हेड कर लेते हैं। सो, सबसे पहले हमने टोटल बिल देखना है। हमारे पास टोटल बिल है उन्नीस बयासी अगर, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ नाइनटीन पॉइंट एट टू, सेक्स हमारे पास वन, स्मोकर ज़ीरो, डे वन, <clears throat> डे वन, टाइम हमारे पास ज़ीरो ले लेते हैं। सो फर्स्ट कॉलम नाइनटीन टू टोटल बिल, दूसरा सेक्स का कॉलम है वन जो मेल को शो करेगा, स्मोकर हमारे पास आ गया ज़ीरो, फिर हमारे पास डे का टाइम आ गया वन, फिर हमने टाइम यहाँ पे लिखा वन ही लिख देते हैं, साइज़ हमारे पास टेबल का है थ्री।
तो ये सारी वैल्यूज़ की बेस पे अगर हम प्रिडिक्ट करना चाहें, लेट्स सी, तो ये हमें प्रिडिक्ट करके बता देगा कि ये बंदा जिसका बिल इतना बनेगा और तीन लोग होंगे बैठे खाने वाले, डिनर टाइम या लंच टाइम आएंगे, फ़लाँ दिन आएंगे, वो स्मोकर भी नहीं है तो वो इतनी टिप देंगे। अगर मैं सिर्फ सिर्फ स्मोकर वाला वन कर दूं, यानी कि येस कर दूं स्मोकर वाला, तो मैं इसको रन करूं तो ये टिप बढ़ जाएगी, ठीक है। So this is how your model can actually predict कि कितनी वैल्यू आपके पास आ रही है किसी चीज़ की। अगर किसी का बिल यही पंद्रह डॉलर बनता तो वो टिप टू पॉइंट फाइव देगा। अगर यही बिल दो लोगों का पंद्रह डॉलर होता तो वो हमें देंगे टू पॉइंट थ्री एट टिप। अगर यही बिल पैंतालीस होता दो बंदों का तो वो हमें फोर पॉइंट नाइन फोर सिक्स देंगे। अगर यही बिल पांच बंदों का पैंतालीस होता तो वो टिप थोड़ी सी ज़्यादा देंगे। So this is how you can check the impact of each and every variable on the value, सही है। फॉर एग्जांपल ये स्मोकर था तो इसको अगर मैं ज़ीरो कर दूं, नो स्मोकर, तो उनकी टिप में कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ रहा। अगर मैं यहाँ पे वन लिखूँ तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा क्योंकि लोग पाँच हैं। मैं यहाँ पे तीन लिख दूँ, अब आप देखेंगे फोर पॉइंट नाइन ज़ीरो हो गया, और अगर मैं इनको ज़ीरो कर दूँ this will give me four point nine six. So smoker का कोई इतना खास इंपैक्ट नहीं पड़ रहा। This is how you can train your model and at the end you can actually predict the values of your model. ये सारी की सारी जो कोड की नोटबुक है ये अभी आपको ऑनलाइन मिल जाएगी। इसको मैं KNN कह के अभी कमिट कर देता हूँ and that is available on our website, sorry our GitHub repository. आप वहाँ पे जाके इसको देख सकते हैं, ठीक है जी। यहाँ तक आपको क्लियर हो गई होगी सारी की सारी चीज़ें and I am very hopeful कि आपने अभी जो K-Nearest Neighbor algorithm हमसे देखा है उसकी कोडिंग से, थ्योरी से लेके कोडिंग तक आपको सारी चीज़ें समझ आई होंगी, और जो पैरामीटर्स मैंने बीच में आपको बताए मिंकोस्की डिस्टेंस के, वो भी ज़्यादा आपको समझ आ गए होंगे। अब आपने क्या करना है, किसी भी एक डेटा सेट को उठाएं, उसके ऊपर K-Nearest Neighbor regressor plus classifier दोनों को चला के देखें और उसकी एक्यूरेसी इंप्रूव करने की कोशिश करें using scaling, removing outliers and doing some pre processing techniques जो मैंने पहले आपको सिखाई हैं। मैं प्री प्रोसेसिंग क्यों नहीं कर रहा, उसकी रीज़न ये है कि my main aim is to teach you the algorithm. जब हम एल्गोरिथम देख लेंगे फिर पूरे प्रोजेक्ट्स के अंदर जो कंप्लीट प्रोजेक्ट होंगे हम ज़ीरो से एंड तक, यानी कि प्री प्रोसेसिंग से लेके एट द एंड ऐप बनाने तक जाएंगे। यहाँ तक मुझे इजाज़त दें और नेक्स्ट लेक्चर में हम मिलते हैं।